हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी को स्वागत है दोस्तों। आज इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप लोग को भी facebook account में कुछ इस तरह से डिसेबल वाली प्रॉब्लम आ गया है तो कैसे recovery करेंगे, क्योंकि दोस्तों इस पे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है। अकाउंट डिसेबल हो गया है, अकाउंट सस्पेंड हो गया है, यूज सबमिटेड अपील प्रॉब्लम आ रहा है, अपील करने के लिए आ रहा है, सस्पेंड हो गया है, डिसेबल हो गया है, हैक हो गया है, recovery कैसे करेंगे, काफ़ी ज़्यादा हमारे पास कमेंट आ रहा है दोस्तों। तो इस तरह के प्रॉब्लम सोल्व करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। आप लोग को भी आ गया है तो उसके लिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। जाने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे फेसबुक ऐप से रिलेटेड काफ़ी सारा अपडेट मिलता रहता है। चलिए मैं शुरू करता हूँ। मेरा नाम है रुपेश कुमार, आप देख रहे हैं आर के हेल्प ऑफिशियल में। तो सबसे पहले दोस्तों जो मैं तरीका बताऊंगा वही तरीका अप्लाई कीजिएगा। उसके लिए पहले आपको आईडी नेम और डेट ऑफ बर्थ मालूम होना चाहिए, और जो आपको मालूम है ID name date of birth, वही नेम से एक ऑफिशियल आईडी कार्ड होना चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पे समझिए, Aadhaar card, PAN card, voter ID card या स्कूल या कॉलेज में एक आइडेंटिटी कार्ड मिलता है, उस डॉक्यूमेंट से ही अपना अकाउंट वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन सिंपल स्टेप में आप इसमें आधार कार्ड अपलोड कर दीजिएगा। तो इस तरह के करने के लिए क्या करना होता है, आप लोग वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले दोस्तों हम चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे, किस तरह से करना है सारी बातें इस वीडियो में करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह के आप लोग को भी डिसेबल चल रहा होगा, आपका अकाउंट डिसेबल हो गया है। आप लोग यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। चौदह दिन के आपके पास टाइम है दोस्तों। अगर आप लोग चौदह दिन के पहले ही अपना अकाउंट कंफर्म कर लेते हैं तो आपको अकाउंट ओपनिंग हो जाएगा। अगर आप लोग को चौदह दिन से ज़्यादा हो जाएगा तो परमानेंट के लिए आपका रिजेक्ट हो जाएगा दोस्तों, तो फिर और प्रॉब्लम होगा। उससे पहले आप लोग recovery कर लीजिए। जो मैं तरीका बताऊंगा वही तरीका अप्लाई कीजिए। तो सबसे पहले इस तरह के प्रॉब्लम आने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जैसे ही स्क्रीनशॉट लेंगे यहाँ से आप लोग को बैक होना है। जैसे ही बैक होंगे दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेना। जैसे ही ओपन करेंगे इस तरह से ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप लोग सर्च करना है दोस्तों यहाँ पे ब्राउजर। जैसे ही ब्राउजर सर्च करेंगे ये ब्राउजर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद डायरेक्ट ओपन कर लेना है दोस्तों। जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे आप लोग को डायरेक्ट Facebook dot com search करना है। Facebook डॉट कॉम जैसे ही सर्च करेंगे इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा लॉगिन इनटू फेसबुक, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा, अकाउंट recovery disable. बट यहाँ पे अकाउंट recovery कैसे करते हैं, तो सबसे पहले दोस्तों तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से आप लोग को बैक होना है। बैक होने के बाद दोस्तों इस तरह के आने के बाद यहाँ से आप लोग को न्यू टैब बना लेना है। जैसे ही बनाएंगे यहाँ से आप लोग को न्यू टैब बनाना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है कंफर्म योर आइडेंटिटी। जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन आएगा। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है कंफर्म योर आइडेंटिटी।
जैसे ही कंफर्म करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप लोग को आपका अकाउंट कंफर्म करने के लिए आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले आप लोग को जो क्रोम ब्राउज़र बताए हैं वही क्रोम ब्राउज़र में यूज कीजिएगा, क्योंकि यूजफुल वीडियो है। और इसमें सबसे पहले आप लोग फेसबुक डॉट कॉम सर्च करके अपना अकाउंट लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद न्यू टैब बना लीजिएगा। न्यू टैब बनाने के बाद फिर से यहाँ पे आप लोग को सर्च कर लेना है कंफर्म आइडेंटिटी, और जैसे ही सर्च करेंगे इस तरह से ऑप्शन आएगा, इसमें अपना आधार कार्ड अपलोड कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ से हम आधार कार्ड अपना अपलोड कर लेते हैं। मैं यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर दिया हूँ दोस्तों। जैसे ही अपलोड हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आप लोग को सेंड का ऑप्शन एक दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप लोग को कुछ नहीं करना है, जो मैं तरीका बताऊंगा वही तरीका अप्लाई कर लेना है दोस्तों। जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन आएगा, अकाउंट सेटिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे यूजर नेम आपको दिख जाएगा, यूजर नेम पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा, how what do what to do if the user name your unavailable Facebook, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा एडमिन का, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो यहाँ से आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा यस या नो। जैसे ही नो वाला आइकन पे क्लिक करेंगे तो अदर वाला पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है, जो मैं बताऊंगा वही यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिखिएगा। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे आईडी नेम लिख लीजिएगा, आईडी नेम और यूजर नेम जरूर लिखिएगा दोस्तों, और मोबाइल नंबर, जीमेल। उसके बाद दोस्तों जो आपका प्रॉब्लम है तो Facebook account disable इस तरह के लिखना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ से एक सबमिट का एक आइकन दिख जाएगा, सबमिट वाला आइकन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को फिर से ऊपर की साइड में एक थ्री डॉट का आइकन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाएगा आप लोग को पुलिसिंग एंड रिपोर्टिंग, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन आएगा। सेकेंड नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा होगा report a problem with Facebook, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही स्क्रॉल करेंगे रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा यस या नो, तो नो वाला आइकन पे क्लिक करना है। अदर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डायल करना है Facebook account disable recovery problem solution, sorry.
जैसे ही यहाँ पे सबमिट करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को बैक होना है। बैक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट का एक फिर से आइकन दिख जाएगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा यूज फेसबुक, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट अ Facebook account. जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, ये वाले लिंक। इस पर लिंक ओपन कब करना है, जब आप लोग को रिपोर्ट पहले लगा लेना है, उसके बाद आप लोग को 24 घंटे वेट करना है दोस्तों। जैसे आप लोग रिपोर्ट किए, डिसेबल अकाउंट सबमिट किए, उसके बाद थ्री डॉट पे जाके हम इसको ओपन करने के लिए बताएं तो आप लोग 24 घंटा वेट कर लीजिएगा। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट इसको लिंक ओपन करिएगा, चाहे कॉपी पेस्ट करिएगा। हम देखिए आप लोग को बताते हैं। जैसे इसको कॉपी करेंगे उसके बाद यहाँ पे न्यू टैब बना के टैब बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना ये वाला डायल करना है। उसके बाद जैसे ही डायल करेंगे यहाँ से आपका अकाउंट recovery हो जाता है। और इसी तरह से आप लोग recovery कर सकते हैं दोस्तों। जो मैं तरीका बताया हूँ वही तरीका अप्लाई कीजिएगा, तब जाके आपका अकाउंट ओपनिंग होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
आशा करता हूँ फ्रेंड आप लोग को वीडियो समझ में आया होगा। अगर आप लोग वीडियो नहीं समझ में आया तो शुरू से एंड तक देखिए, आप लोग का भी डिसेबल अकाउंट recovery हो जाएगा। उसके लिए दोस्तों आईडी कार्ड में नेम और डेट ऑफ बर्थ मैच होना चाहिए। आधार कार्ड से अगर आपको मैच करता है तो आप आसानी से कंफर्म योर आइडेंटिटी करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके लिए आप लोग को फेसबुक की तरफ से आपको नोटिस मिलता है कि आपका कंफर्म होगा कि नहीं होगा। जो आप लोग को फेसबुक आईडी में नाम है और आधार कार्ड में नाम है, दोनों अगर आपको मैच करता है तो फेसबुक से कंफर्म आपको मिल जाएगा, तब जाके आपका अकाउंट ओपन होता है। ये नहीं कि आप लोग अपलोड कर दीजिए और 24 घंटे बाद ओपन हो जाएगा, ऐसे नहीं होता है दोस्तों। तो फेसबुक वालों ने अप्रूवल देते हैं तब जाके आपका अकाउंट ओपन होता है। आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। मान लीजिए अगर आप लोग को वीडियो नहीं समझ में आया तो शुरू से एंड तक देखिए, और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिलहाल दोस्तों आज मैं तक रहने देता हूँ, तब तक के लिए thank you, all the best, bye bye.